अगर आप मेंसे कोई लोग ऐसे हो जो ये कहें कि हम व्यसंद छोड़ना चाहते हैं छूटता नहीं है बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि बार बार हमें मालूम है कि ये गुटका खाना अच्छा नहीं है लेकिन तलब उठ जाती है क्या करें हमें मालूम है कि शराब पीना अच्छा नहीं है लेकिन तलब आ जाती है तो क्या करें तो आपको बीडी सिगरेट की तलब ना आए, गुटका खाने की तलब ना लगे, तंबाकू खाने की तलब ना हो, शराब पीने की तलब ना हो इसके लिए एक छोटा सा उपाय बताता हूँ, जो बहुत आसान है, आप आसानी से कर सकते पहला उपाय तो ये है, कि जिनको बार-बार तलब लगती है, और जो अपनी तलब पर कंट्रोल नहीं कर पाते, नियंत्रन नहीं कर पाते, इसका माने उनका मन कमजोर है मन को मजबूत बनाने का सबसे आसान तरीका है, थोड़ी देर आराम से बैठ जाओ, जैसे मैं बैठाओ, आलती-पालती मार के इसको हम सुखासन कहते हैं, आखें बंद कर लो, दाहिनी नाक बंद कर दो, और खाली बाई नाक से सास भरो और छोडो, बाई नाक से सास भरो औ जिसको हम लोग चंदर नाडी कहते हैं, उसको सक्रिय कर दो, जितनी जादा सक्रियता आपके चंदर नाडी की होती जाएगी, मन की शक्ति आपकी अपने आप बढ़ती चली जाएगी, और आप इतने संकल बवान हो जाएंगे, जो आसानी से कोई भी बात ठान लेंगे, तो उसको बहुत आसानी से कर डालेंगे, ये एक तरीका है, बहुत आसान है, ये भी प्राणायाम का ही तरीका है, दूसरा एक तरीका है, कि आपके घर में एक आयुरवेदिक आउशदी है, जिसको आप सब जानते हैं और पहँचानते हैं, और उस आउशदी का नाम है अदरक, अद्रक हम सब के घर में है, इस अद्रक के टुकड़े कर लो छोटे छोटे, उसमें नीबू निचोड़ दो, थोड़ा सा काला नमक मिला लो, और इसको धूप में सुखा लो, सूरज की धूप में इसको सुखा लो, सूखने के बाद जब इसा पूरा पानी खतम हो जाए, ये अद्रक के टुकड़े हमेशा अपनी जेब में डाल के रखो, जब भी दिल करे कि तंबा को खानी है, गुटका खाना है, बीनी सिग्रेट पीनी है, तो आप एक अद्रक का टुकड़ा निकालो, मूँ में डालो, उसका चूसने का काम शुरू कर दो, और ये अद्रक ऐसी अ आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप बोलेंगे ये अद्रक में ऐसी क्या चीज़ है, ये अद्रक में एक रसाइनिक तत्व है, जिसको हम रसाइन शास्तर की भाषा में, केमिस्ट्री में कहते हैं, सल्फर, अद्रक में सल्फर बहुत अधिक मात्रा में है, जब हम अद्रक चूसते हैं, तो वो सल्फर है, जो अद्रक का निकल के हमारी लार के साथ मिलके अंदर जाने लगता है, और ये सल्फर जब खून में घुलने लगता है, तो ये सल्फर कुछ ऐसे शरीर में हार्मोन्स को, कुछ ऐसे अंदर अंतेसावी ग्रंतियों को सक्रिय कर दे बीडी की सिगरेट की गुठके की तंबा कुकी तो सल्फर की मात्रा आप पूरी कर दो बाहर से ये तलब खतब हो जाती है इसका मैंने हजारों लोगों पर परिक्षन किया है और बहुत अच्छे सुखत परिणाम है बड़ी आसानी से बिना किसी खर्चे के शराब छूट जाती है बीडी सिगरेट गुठका आधी आधी सब छूट जाता है